Dear Student, आज के यूपी स्पेशल के करंट अफेयर्स में हम कुछ आप लोगों के सामने सेलेक्टेड क्वेश्चन लेकर के आए हुए हैं, जो विगत छः महीने के भीतर का आपका करंट अफेयर्स का कलेक्शन है ये। तो आपका पहला क्वेश्चन स्टार्ट होता है और पहला क्वेश्चन ये है कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट पाँच वर्षों में वृक्षावरण में कितने प्रतिशत की वृद्धि का लक्ष्य रखा है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका छः प्रतिशत। और उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा पाँच वर्षों में वृक्षावरण का लक्ष्य जो है वो छः प्रतिशत रखा गया है। अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में निजी विश्वविद्यालय कितने खोलने की तैयारी है? तो ये आपका निजी विश्वविद्यालय खोलने की तैयारी आपका चार है और ये चार निजी विश्वविद्यालय कहाँ कहाँ खुलेंगे? तो एक खुलेगा आपका शाहजहाँपुर। आप लोग इसको ज़रूर नोट करते हुए चलिएगा क्योंकि इस तरीके से हम आपका पूरा व्याख्या नहीं कर पाएंगे। तो कॉपी पेन अगर आपके पास रहेगी तो आप सारी चीज़ों को क्या कर लेंगे, नोट कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर डालिए, उसका आंसर डायरेक्ट लिखिए। तो इसमें आपका पहला कहाँ पर खुलेगा? तो शाहजहाँपुर। और शाहजहाँपुर में किस नाम से खुलेगा? तो वरुण अर्जुन विश्वविद्यालय के नाम से पहला निजी विश्वविद्यालय खोलने की तैयारी है। दूसरा जो है आपका आगरा में खुलेगा, दूसरा आपका आगरा। और इस आगरा में जिस विश्वविद्यालय को निजी विश्वविद्यालय के रूप में खोलने की तैयारी है उसका नाम होगा फारूक हुसैन विश्वविद्यालय। तीसरा आपका है बिजनौर, तीसरा आपका बिजनौर में खुलेगा। और ये जो बिजनौर में आपका निजी विश्वविद्यालय खोलने की तैयारी है इसका नाम है विवेक राष्ट्रीय विश्वविद्यालय बिजनौर। उसके बाद से चौथा जो विश्वविद्यालय है वो खुलेगा आपका लखनऊ में। और लखनऊ में जिस विश्वविद्यालय को खोलने की तैयारी है उसका नाम है टी एस मिश्रा विश्वविद्यालय लखनऊ। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश में चार निजी विश्वविद्यालय खोलने की तैयारी है और वो है आपका शाहजहाँपुर, आगरा और बिजनौर और लखनऊ। और चारों का नाम किस नाम से खुलेगा ये हमने आपको डिटेल में बता दिया, इसको कॉपी पेन के माध्यम से आप लोग नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन आता है कि <clears throat> सार्वजनिक जन औषधि केंद्र वाला राज्य, सार-, सर्वाधिक जन औषधि केंद्र वाला राज्य कौन सा बना? तो आपका उत्तर प्रदेश जो है, उत्तर प्रदेश, और उत्तर प्रदेश सर्वाधिक जन औषधि केंद्र वाला राज्य के रूप में दर्ज हो गया। और ये उत्तर प्रदेश जो है, उत्तर प्रदेश में वर्तमान समय में कुल जन औषधि केंद्रों की संख्या कितनी हो गई? तो आपका तेरह सौ पच्चीस हो गई। अब अगला क्वेश्चन आता है कि एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा गेहूं की खरीद के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य रखा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका इक्कीस सौ पच्चीस रुपये, इक्कीस सौ पच्चीस रुपये। और भारत सरकार के द्वारा एक अप्रैल दो हज़ार तेईस को इक्कीस सौ पच्चीस रुपये प्रति कुंटल, प्रति कुंटल ये आपका न्यूनतम समर्थन मूल्य गेहूं की खरीद के लिए रखा गया है। अगला क्वेश्चन आता है कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट में अगला क्वेश्चन आता है कि उत्तर वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार, वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट के अनुसार दुनिया के 40 खुशहाल शहरों में ग्यारहवां स्थान किस शहर का है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कानपुर। कानपुर। और उत्तर प्रदेश के कानपुर में कानपुर को खुशहाल शहरों में ग्यारहवां स्थान या शहर के रूप में घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश विधानसभा के नए निर्माण का लक्ष्य वर्ष रखा गया है, तो आपका इसका आंसर हो जाएगा 2027। जिस तरीके से अभी हाल फिलहाल में नई संसद भवन का उद्घाटन हुआ है, पुरानी संसद भवन का त्याग किया गया और उसके जगह पे नई संसद भवन का निर्माण किया गया, उसी तरीके से उत्तर प्रदेश विधानसभा का नया निर्माण का लक्ष्य वर्ष जो रखा गया है वो 2027 ईस्वी तक पूरा करने का इसे लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन आता है कि बजट में राजकोषीय घाटा, ये उत्तर प्रदेश का टोटल आपका करंट अफेयर्स है, तो इसका क्वेश्चन हो जाएगा कि यूपी बजट में राजकोषीय घाटा कितना रखा गया है। तो इस उत्तर प्रदेश में कुल सकल घरेलू राज्य उत्पाद क्या हो जाएगा, कुल सकल राज्य घरेलू उत्पाद, सकल राज्य घरेलू उत्पाद, घरेलू उत्पाद, और इसका जो टोटल परसेंटेज निर्धारित किया गया है वो आपका राजकोषीय घाटा के रूप में 3.48 प्रतिशत निर्धारित किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि यूपी में बेरोजगारी दर कितनी है, तो आपका इस वित्तीय बजट के अनुसार उत्तर प्रदेश में बेरोजगारी दर जो है वो 4.2 प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन आता है कि 2021-22 में बजट के प्राथमिक क्षेत्र का योगदान है, तो 2021-22 में बजट में प्राथमिक क्षेत्र का जो योगदान रखा गया है वो आपका अट्ठाईस दशमलव फोर फोर प्रतिशत वृद्धि रखी गई है। कितनी रखी गई है? तो अट्ठाईस दशमलव फोर फोर प्रतिशत की वृद्धि 2021-22 बजट में प्राथमिक क्षेत्र में इसका बजट में इसका वृद्धि अनुमानित की गई है। अगला क्वेश्चन कि यूपी बजट में किस शहर में फार्मा पार्क बनाया जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश का जो ललितपुर है, इसी ललितपुर में आपका फार्मा पार्क का निर्माण किया जा रहा है। ये सारे क्वेश्चन एक तरीके से बजट पर आधारित हैं जो बजट में प्रस्तावित किया गया है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश बजट में कितने नए राज्य विश्वविद्यालय बनाने की घोषणा की गई है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका चार। और ये चार जो नए विश्वविद्यालय का निर्माण किया जाएगा वो किन किन शहरों में किया जाएगा, तो आपका पहला हो जाएगा मिर्ज़ापुर, दूसरा है आपका देवी पाटन, देवी पाटन, तीसरा आपका होगा मुरादाबाद, मुरादाबाद और चौथा जो होगा वो कुशीनगर में। तो इस तरीके से बजट 2021-22 में आपका जो चार नए विश्वविद्यालय की स्थापना करने की घोषणा की गई वो मिर्ज़ापुर, देवीपाटन, मुरादाबाद और कुशीनगर में स्थापित करने की घोषणा की गई। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश वैश्विक निवेश सम्मेलन 10 से 12 फरवरी 2023 के मध्य आयोजित हुआ, तो कहाँ पर आयोजित हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लखनऊ। और इसी लखनऊ में आपका 10 से 12 फरवरी 2023 के मध्य वैश्विक निवेश सम्मेलन आयोजित किया गया और इसमें नरेंद्र मोदी के द्वारा यह निवेश सम्मेलन को लॉन्च किया गया, जिसमें इन्वेस्ट आपका 27 परसेंट इन्वेस्ट जो है सबसे ज़्यादा निवेश जो है गौतम बुद्ध नगर में किया जाएगा। कितना परसेंट? तो 27 परसेंट गौतम बुद्ध नगर में, उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर जिले में 27 परसेंट निवेश का लक्ष्य सबसे ज़्यादा रखा गया है। उसके बाद से दूसरे नंबर पे आपका आगरा आ जाता है, आगरा में आठ प्रतिशत, जबकि तीसरे स्थान पर गाज़ियाबाद 3.66 प्रतिशत का लक्ष्य रखा गया है। अगला क्वेश्चन आता है कि बर्जर ग्रुप बर्जर ग्रुप एशिया की सबसे बड़ी पेंट सबसे बड़ी पेंट फैक्ट्री कहाँ स्थापित करने की घोषणा किया है? तो जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि ये जो बर्जर है ये किससे संबंधित है? पेंट से संबंधित है, जो पेंट का उत्पादन करती है। और इसी बर्जर ग्रुप के द्वारा उत्तर प्रदेश के हरदोई में, उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में आपका पेंट की सबसे बड़ी फैक्ट्री स्थापित करने की घोषणा किया गया है। और ये हरदोई का एक क्षेत्र पड़ता है संडीला औद्योगिक क्षेत्र, और इसी संडीला औद्योगिक क्षेत्र, हरदोई के संडीला औद्योगिक क्षेत्र में बर्जर ग्रुप की सबसे बड़ी पेंट फैक्ट्री स्थापित करने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन कि उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट का वर्तमान सीजे या मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो उत्तर प्रदेश के जो वर्तमान मुख्य न्यायाधीश हैं वो आपके प्रीतिंकर दिवाकर हैं, प्रीतिंकर दिवाकर। और ये प्रीतिंकर दिवाकर इसके पहले राजेश बिंदल हुआ करते थे यूपी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, और इन्हीं का स्थान प्रीतिंकर दिवाकर के द्वारा ग्रहण किया गया। अगला क्वेश्चन कि तेरहवां सांसद रत्न पुरस्कार किसे दिया गया? तो उत्तर प्रदेश, ये यूपी से स्पेशल हमने क्वेश्चन बनाया हुआ है कि उत्तर प्रदेश मतलब तेरहवां सांसद रत्न पुरस्कार जो घोषित किया गया, इसमें उत्तर प्रदेश के किस सांसद को सर्वश्रेष्ठ सांसद रत्न पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका विश्वंभर प्रसाद मिश्र, विश्वंभर प्रसाद मिश्र।
और ये जो विश्वम्भर प्रसाद मिश्र, विश्वम्भर प्रसाद निषाद जो हैं, मिश्र नहीं निषाद, ये विश्वम्भर प्रसाद निषाद जो हैं ये किस पार्टी से रिलेटेड हैं? तो ये समाजवादी पार्टी के सांसद रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन कि जी ट्वेंटी समिट 2023 का आयोजन यूपी में कहाँ कहाँ किया जाएगा? तो ये क्वेश्चन आपके अभी पिछले पीसीएस के पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ था, लेकिन इस तरीके से क्वेश्चन पूछा था कि जी ट्वेंटी में उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर शामिल नहीं है। तो हमने इसी पे एक क्वेश्चन बना दिया कि जब आपके सारे शहरों का नाम याद रहेगा तो नहीं वाला ऑटोमेटिक निकल आएगा। तो जी ट्वेंटी समिट 2023 का आयोजन यूपी में कहाँ कहाँ किया जाएगा? तो पहला शहर आपका वाराणसी हो जाता है, दूसरा है आपका लखनऊ, तीसरा है आपका आगरा और चौथा आपका हो जाएगा नोएडा। तो इन्हीं चार शहरों में जी ट्वेंटी समिट 2023 का आयोजन किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है कि पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में यूपी का कौन सा स्थान रहा? तो जो आपका पांचवा खेलो यूथ गेम्स हुआ है अभी हाल फिलहाल में, उसमें उत्तर प्रदेश का चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ और यूपी को जो चौदहवां स्थान प्राप्त हुआ इसमें उत्तर प्रदेश के द्वारा छः गोल्ड, उसके बाद से चौदह सिल्वर और सोलह ब्रॉन्ज पदक हासिल किया गया। तो इस तरीके से आपका छः गोल्ड, चौदह सिल्वर और सोलह रजत, सोलह कांस्य के साथ उत्तर प्रदेश किस स्थान पर रहा? तो आपका चौदहवें स्थान पर काबिज हुआ। और ये आपका पांचवा खेलो यूथ इंडिया गेम्स कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजित हुआ था मध्य प्रदेश तथा दिल्ली में। अगला क्वेश्चन आता है और इसमें अगर आपका प्रथम स्थान अगर आपको पूछता है तो प्रथम स्थान आप नोट कर लीजिएगा, तो प्रथम स्थान महाराष्ट्र को प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन कि हर हर घर जल योजना यूपी का देश में कौन सा स्थान है? तो हर घर जल योजना में यूपी का जो स्थान है वो आपका चौथा स्थान है। यूपी का कौन सा स्थान है? तो यूपी का चौथा स्थान। जबकि प्रथम स्थान पर कौन काबिज है? तो प्रथम स्थान पर आपका बिहार राज्य इस योजना के अंतर्गत प्रथम स्थान पर काबिज है। ये एक तरीके से अभी बिहार स्पेशल या बिहार टीचर्स का एग्ज़ाम होने जा रहा है, या फिर आपका ये बिहार पुलिस का एग्ज़ाम होगा, बीपीएससी का एग्ज़ाम होगा, उसके लिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि हर घर जल योजना में देश में प्रथम स्थान किस राज्य का रहा? तो हर घर जल योजना के अंतर्गत प्रथम स्थान बिहार का रहा। अगला क्वेश्चन आता है कि Indian expert mart, Indian expert mart का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो इंडियन एक्सपर्ट मार्ट का आयोजन जो है वो ग्रेटर नोएडा में किया गया, ग्रेटर नोएडा में। अगला क्वेश्चन कि प्रधानमंत्री मित्र योजना के तहत किस जिले में टेक्सटाइल पार्क की स्थापना की जाएगी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका लखनऊ।
लखनऊ। लखनऊ के साथ साथ और कहाँ आयोजित होगा? लखनऊ के साथ साथ यह हरदोई में स्थापित किया जाएगा। तो प्रधानमंत्री मित्र योजना के तहत टेक्सटाइल पार्क की स्थापना लखनऊ तथा हरदोई में स्थापित किया जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर प्रदेश के निर्माणाधीन श्री राम मंदिर में लाए जाने वाले पवित्र शालिग्राम कहाँ से लाए गए हैं? तो ये जो पवित्र शालिग्राम पत्थर हैं ये नेपाल के जनकपुर से, नेपाल के जनकपुर के गणेश्वर धाम, नेपाल के जनकपुर के गणेश्वर धाम, ये आप जरूर नोट कर लीजिएगा, ये एक तरीके से इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन के रूप में बन सकता है। तो उत्तर प्रदेश के जो अयोध्या में निर्माणाधीन राम मंदिर चल रहा है उसमें शालिग्राम पत्थर जो है नेपाल के जनकपुर के गणेश्वर धाम से लाया गया है। अगला क्वेश्चन कि फरवरी 2023 में जीआई टैग प्राप्त कर जीआई टैग प्राप्त फल पनियाला किस शहर से संबंध रखता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गोरखपुर, गोरखपुर। और इसी गोरखपुर में पनियाला जो है सबसे ज़्यादा उत्पादित होता है और इसी गोरखपुर के पनियाला को फरवरी 2023 में जीआई टैग प्रदान किया गया। अगला क्वेश्चन आता है कि वर्ष 2023 में गणतंत्र दिवस, वर्ष 2023 में गणतंत्र दिवस की झांकी में यूपी को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ। झांकी का थीम क्या था? मतलब यूपी में, यूपी की झांकी को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ, इसका थीम या आदर्श वाक्य क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा अयोध्या का दीपोत्सव महोत्सव। तो इसका आंसर हो जाएगा अयोध्या का दीपोत्सव महोत्सव, दीपोत्सव महोत्सव। अब अगला क्वेश्चन है कि यूपी हाईकोर्ट का वर्तमान रजिस्ट्रार कौन है? उत्तर प्रदेश हाईकोर्ट का वर्तमान रजिस्ट्रार जो हैं वो राजीव भारती हैं, राजीव भारती। अब अगले क्वेश्चन पे फोकस करते हैं और अगला क्वेश्चन आपका है कि फरवरी 2023 में, फरवरी 2023 में आयोजित ताज महोत्सव का थीम क्या था? तो फरवरी 2023 में ताज महोत्सव का जो थीम था वो विश्व बंधुत्व था, विश्व बंधुत्व, विश्व बंधुत्व। अगला क्वेश्चन कि यूपी का पहला फ्लोटिंग रेस्टोरेंट कहाँ बनेगा? उत्तर प्रदेश का जो फ्लोटिंग रेस्टोरेंट बनेगा वो आपका बनेगा प्रयागराज में। फ्लोटिंग का मतलब क्या होता है? तो तैरता हुआ रेस्टोरेंट, और ये तैरता हुआ रेस्टोरेंट जो है प्रयागराज में निर्मित करने का निर्णय लिया गया है। अब लास्ट क्वेश्चन आपका छब्बीसवां कि 14 से 16 जनवरी, 14 से 26 जनवरी 2023 के मध्य स्वच्छ विरासत अभियान यूपी में कहाँ चलाया गया? तो इसमें चलाने वाला जो शहर है वो सहारनपुर नगर निगम, सहारनपुर नगर निगम। और इसी सहारनपुर नगर निगम के द्वारा 14 से 26 जनवरी 2023 के मध्य स्वच्छ विरासत अभियान चलाया गया। और उत्तर प्रदेश में वर्तमान में कुल नगर निगम की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में उत्तर प्रदेश में कुल नगर निगम की संख्या 17 है। तो इस तरीके से ये आपका यूपी स्पेशल के 25-26 important most important current affairs के क्वेश्चन हमने आप लोगों को सॉल्व करा दिया। इसका आप लोग नोट्स वगैरह बाकायदे बना लीजिए। और ये किसी भी यूपी की परीक्षा में, जैसे कि अभी पीईटी का आपका वैकेंसी आई हुई है और इसी पीईटी के वैकेंसी में भी आपका ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट के रूप में ये क्वेश्चन शामिल किए जा सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.